हेलो गाइस, Aapki Manzil के सफ़र में आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो हम आज देखेंगे geographypractical का जो टॉपिक बच गए थे उनके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसके सिलेबस के बारे में मैंने डिटेल में बता दिया है, कितने मार्क्स के पेपर आएंगे, किस चैप्टर से कितना आएगा, सारे चीज़ के बारे में डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है। आप लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है वहां जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो अभी जो हमारा चैप्टर नंबर थ्री यानी कि GraphicalRepresentationoData, ये थ्री में से आपके ये चार पॉइंट आ रहे हैं, यानी कि line graph, bar graph, pie graph या पाई डायग्राम भी बोल सकते हैं, और flowchart या फ्लो मैप भी इसको बोला जाता है। ये चार चीज आपके टर्म वन में आ रहे हैं चैप्टर नंबर थ्री से। साथ ही साथ आपका क्या choropleth आ रहा है, dot मैप आ रहा है और isopleth मैप, ये तीन जो मैप है वो भी आएंगे, जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। और पहले से ही इसका वीडियो आपको, आ, जो हमारा प्लेलिस्ट है उसमें मिल जाएगा, geographypracticalclass12 का। ठीक है, तो आज हम Line Graph के बारे में डिस्कस करेंगे। ये पॉइंट थोड़ा छूटा हुआ था, इसके बारे में डिटेल में वीडियो बना हुआ नहीं था, तो इसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि जो Line Graph होता है वो क्या होता है। यानी कि चैप्टर नंबर थ्री से ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे आपको क्वेश्चन आएंगे, आपको सॉल्व करने पड़ेंगे। Line Graph में क्या होता है, देखिए सबसे पहले तो हमने डाटा के बारे में पढ़ा, यहाँ पे चैप्टर के नाम से पढ़ा है ग्राफिकल रिप्रेजेंट करेंगे किस चीज को, ऑफ डाटा, यानी कि हम रिप्रेजेंटेशन करेंगे ग्राफिकली किस चीज को दिखाने के लिए, डाटा। डाटा हम किस किस सोर्स से करते हैं इकट्ठा, ये चैप्टर नंबर हमने वन में पढ़ा था, यानी कि प्राइमरी और सेकेंडरी, ये दो सोर्स है जिससे हम डाटा को इकट्ठा करते हैं। चाहे आपको अगर मैं बोल दिया कि आपके कॉलोनी में कितने आदमी रहते हैं, आपके लोकेलिटी में कितने आदमी रहते हैं, तो आप क्या करिएगा, घर घर जाके सर्वे करिएगा। तो ये क्या डाटा को आप क्या कर रहे हैं, इकट्ठा कर रहे हैं। उस डाटा को क्या करना है, आपको प्रोसेसिंग करके ग्राफिकल रिप्रेजेंट से दिखाना है कि उसमें मेल कितना है, फीमेल कितना है। मैंने आपके लोकेलिटी में आपको जाने बोला, आपने वहां के लोगों के नंबर को काउंट किया, देन उसको बता दिया कि वहां पे टू हंड्रेड है, जिसमें से हंड्रेड मेल है और हंड्रेड फीमेल है। ये सिर्फ आपने ओरली बताई है या कहीं पे रिटर्न है। बट हम लोग ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन क्यों करते हैं, जब वो कोई चीज अट्रैक्शन के लिए, जैसे जल्दी आपको समझ में आए कि हम एक चार्ट बना दिए जिससे पता चल गया मेल किधर है फीमेल किधर है, यही चीज इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, कोई भी डायग्राम, ज्योग्राफिकल डायग्राम का यूज करते हैं उस चीज को अट्रैक्टिव बनाने के लिए और ज्यादा हमको समझ में आए एक डायग्राम को देख के। तो आज यही सारे डायग्राम जो इंपॉर्टेंट आपके टर्म टू में आएंगे, जिसको आज हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम Line Graph के बारे में बात करते हैं कि Line Graph होता क्या है। इसमें क्या होता है, हम किसी भी time series को दिखाते हैं। किस चीज को दिखाते हैं, time series. इसको आप नोट डाउन करके रखिए। Time series को हम Line Graph से दिखा सकते हैं। डाटा हमको कहां से मिल गया, अब time series किस चीज का time series को दिखाते हैं, तो हम time series को दिखाते हैं किसी भी जगह के rainfall को दिखाने के लिए। क्या को, rainfall को, temperature को कहीं के दिखाने के लिए। साथ ही साथ मैं लिख रहा हूं डेथ रेट, डीआर लिखा मैंने, साथ ही साथ लिखा birth, B R, birth rate, ये सारे चीज को दिखाने के लिए। और ये सब क्या हो गया, time series. किसी एक पर्टिकुलर टाइम में, यानी कि जुलाई अगस्त के मंथ में कितना इंडिया में बारिश हुई, कितना temperature जुलाई अगस्त के मंथ में रहा, इंडिया में कितना birth रेट है, कितना डेथ रेट है, इस सारी चीज को दिखाने के लिए एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर, इसलिए इसको कहा जाता है टाइम सीरीज के अंदर रखा गया है Line Graph. बहुत ही ईजी है, बहुत आसान तरीके से हम सीख सकते हैं, एकदम कुछ नहीं है इसमें, छोटा सा चीज है। तो ये हमने देख लिया क्या है Line Graph. इसका डेफिनेशन लिखने पे आएगा, आप यहां से लिख सकते हैं कि इस चीज से हम ये GraphicalRepresentationoData है जिससे हम time series को दिखाते हैं, जिससे हम rainfall, temperature, birth rate, death rate, ये सारी चीजों को दिखा सकते हैं। ये डेफिनेशन के रूप में हो गया जो आपको वाइवा में पूछा जा सकता है। तो हमारा ये डेफिनेशन हो गया। अब चलिए इसके मैथमेटिकल को कैसे सॉल्व करते हैं उसको देखना है। चलिए आपको एक डाटा दे दिया जाएगा, एग्जाम में आपको एक डाटा दे दिया जाएगा। कैसा डाटा दे दिया जाएगा मैं आपको दिखा रहा हूं। एक तरफ लिखा दिया जाएगा ईयर्स और एक तरफ लिखा जाएगा इसका rainfall. Rainfall का ही मैं समझा रहा हूं, ठीक है बाबू। Rainfall इन सेंटीमीटर में, rainfall को सेंटीमीटर में मापते हैं कि इंडिया में कितना सेंटीमीटर बारिश हुई, तो 200 सेंटीमीटर हम लोग सेंटीमीटर से मापते हैं। अब बहुत लोग सोचते होंगे सेंटीमीटर से कैसे मापते हैं, तो उसके लिए एक ऐसा जो एक नापने का कंटेनर होता है जिसमें एक पर्टिकुलर उसको खाली जगह में रख दिया जाता है। एक घंटे जितने टाइम भी बारिश होता है उस टाइम में कितना पानी जो भरता है उससे ही हम माप लेते हैं कि इतना सेंटीमीटर, यानी कि उस बोतल में अगर 10 सेंटीमीटर भरा है तो इसका मतलब कि एक घंटा में अलीपुरद्वार या जो भी इलाका में आप रहते हैं उस इलाका में 10 सेंटीमीटर बारिश हुई है। इस वजह से इसको हम सेंटीमीटर से दिखाते हैं, स्केल से वहां पे उसका ड्रॉ रहता है स्केल कि इतना सेंटीमीटर उसमें, जस्ट इस तरीके से उसमें कितना सेंटीमीटर हुआ बारिश कंटेनर में, तो उस हिसाब से बता देंगे कि इंडिया में इतना या एक पर्टिकुलर टाइम में आज या दिन का बोल सकते हैं ट्वेंटी नवंबर को कितना 15 सेंटीमीटर बारिश हुआ, इस तरीका से हम दिखा सकते हैं। तो ये हो गया। ईयर्स में आपको क्या क्या दे दिया जाएगा, देखिए ईयर्स में मैं बात कर रहा हूं 2000, आ, थोड़ा पीछे चले जाते हैं, 1980 में बारिश, उसके बाद जाके 1990, उसके बाद जाके 2000, उसका 2010 और फिर 2020। तो मैंने एक दो तीन चार पांच, टोटल कुल पांच डाटा लिए। एकदम छोटा सा समझा रहा हूं, पांच डाटा हमने लिया। इस पांच डाटा का मैं आपको वैल्यू वैल्यू दे देता हूं। तो 1980 में हम लोग 10 साल के बीच का गैप को दिखा रहे हैं, यानी कि 90s, 80s, 90s, 2010 और 20, हर में 10 साल का अंतर है। तो 1980s में कितना बारिश हुआ था लगभग, मैं इसको बता देता हूं, 200 सेंटीमीटर बारिश हुआ। कितना हुआ? 200। 90s 90 में हुआ 210, 2000 में बिल्कुल भी बारिश नहीं हुआ, सोचिए सूखा का मौसम आ गया। यहां पे मैंने दिखा दिया 150, बहुत कम बारिश हुई। फिर 2010 में मैंने दिखा दिया 190 और फिर 220 में हमने कितना दिखा दिया 230। तो कुल आपको देखिए ये ईयर और rainfall ये आपको दे दिया जाएगा। कोई भी डाटा चाहे ये rainfall का हो सकता है, बर्थ रेट का हो सकता है, डेथ रेट का हो सकता है। ये आपका क्या हो गया, ये आपको इस तरीके का डाटा एग्जाम में दे दिए जाएंगे और आपको बोला जाएगा इसमें से Line Graph आपको ड्रॉ करना है और शो करना है, ठीक है। तो आपको Line Graph बनाना कैसा है ये मैं आपको सिखाऊंगा। सबसे इसको बनाने का जो इजी तरीका है, जो डाटा डाटा आपके एग्जामिनेशन में दिया उस डाटा को देखिए, देख के एक दो तीन चार पांच ईयर दिया हुआ है। सबसे पहले आप एक लाइन टानिए एक्स एक्सिस का, क्या करिए, एक लाइन टानिए एक्स एक्सिस का, ये लाइन आपने टान लिया, जिसमें आप इस ईयर को दिखा दीजिए। हर में 10 साल का है, nineties, eighty, nineteen ninety, two thousand, two thousand ten और 2020। एक आपने डाटा लिया, सोचिए इसको आपने दिखाया 1980, एकदम सेम गैप होना चाहिए। इसको कंस्ट्रक्ट करने का एक चीज है कि आप यहाँ पे 2 सेंटीमीटर ले रहे हैं तो यहाँ भी 2 सेंटीमीटर लीजिए, और 2 सेंटीमीटर रिप्रेजेंट 10 साल को दिखा रहा है, तो यहाँ पे 90 90 हो गया, देन 2000 हो गया, 2010 और 2020। डाटा बन गया एक्स एक्सिस का। अब सिंपल एक वाई एक्सिस का लीजिए, थोड़ा ड्राइंग मेरा टेढ़ा होता है, माफ कीजिएगा उसके लिए, ठीक है ना। तो ये वाई एक्सिस का आपने ले लिया। वाई एक्सिस में आपको क्या दिखाना है, इस तरफ आपने ईयर्स को दिखाया, सिंपल लिख दीजिए। जो बात मैं बोल रहा हूं ये सारे कंस्ट्रक्ट करने के लिए जरूरी है, इतने सारे बुक में लिखे होंगे, उतना कुछ देखने की जरूरत नहीं है, मैं जो समझा रहा हूं ध्यान से समझिए तो ही हो जाएगा। एक एक्सिस में आपने ईयर्स को ले लिया, यहाँ ईयर्स लिख दिया। वाई एक्सिस में आप क्या लेंगे, यहाँ rainfall लेंगे, तो यहाँ rainfall लिख दीजिए। इस तरीके से भी लिख सकते हैं, कॉपी मैं घुमा नहीं पा रहा हूँ ब्लैक बोर्ड को, इसलिए ऐसे लिख दे रहा हूँ, ठीक है। रेन फॉल्स इन सीएम ऐसे लिख दिया, ठीक है। सबसे पहले यहां पे आप फिफ्टी फिफ्टी का ले लीजिए, fifty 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 fifty, मैंने 50 का गैप रख रहे हैं हम इंटरवल, ठीक है। यहां पे हो गया आपका, सोचिए हमने स्टार्ट ही किया हंड्रेड से, उसका 150, सब में 50 का गैप हो रहा है, फिर 200, 250, 300, 350, 400, चलिए हो गया इसने, ये हो गया आपका वाई एक्सिस, ये हो गया एक्स एक्सिस। इसमें सिंपल आपने ड्रॉ कर लिया। दोनों को ड्रॉ करने के बाद आपको सिंपल इसमें करना क्या है, जो वैल्यू दिया है 1980 में कितना है, 200 है, इसको आप ध्यान से देखिए कितना है, 1980 में 200 सेंटीमीटर बारिश हुआ। अब 1980 में आपको क्या करना है, 200 में एकदम सीधा यहाँ पे एक पॉइंट करना है, कर दिया आपने, ये पॉइंट हो गया आपका सिंपल। उसके बाद 1990 में कितना है, 210 है, 1990 में कितना है, 210, इससे थोड़ा सा ऊपर जाएगा, जस्ट यहां से हुआ है इस जगह में थोड़ा ऊपर किए, 210 हो गया। 2000 में कितना है, 150, 2000 में 150, एकदम सीधा मैं पॉइंट को प्लॉट किए। उसका जाके 210 में कितना है, 2010 में कितना है, 190, यानी कि 200 से थोड़ा सा नीचे होगा इस सब जगह, ये सब जगह पे आप स्केल का मदद दीजिएगा तो आपका डाटा जो आएगा वो पर्टिकुलर एकदम सही पॉइंट में आएगा। मैं हाथ से कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा अप एंड डाउन हो सकता है, उसके लिए कोई इशू नहीं रखना चाहिए, ठीक है। 220 की हम बात करते हैं, कितना हुआ इसमें 230, 200 और 30, थोड़ा सा ऊपर चले जाएंगे तो यहाँ पे हमारा डाटा आ गया 230, ठीक है ना, ठीक है। तो ये हो गया। थोड़ा सजा के करिएगा, सुंदर से करिएगा, क्योंकि सुंदर चीज़ हमेशा अट्रैक्ट करता है टीचर को भी हर किसी को भी, तो ये जस्ट ह्यूमन नेचर है, तो इसलिए इसको थोड़ा सुंदर बनाइएगा। मेरा थोड़ा कचरा बन गया है, बस समझाने के लिए आपको है, ठीक है। तो ये आपने क्या कर लिया, डाटा उसको ऐसे करके ले लिया। जस्ट ग्राफ की चीज़ों को अपने ग्राफ एक डायग्राम में डाला। अब डायग्राम में करना क्या है आपको, इसका जो एंड काम है उसमें आपको सिंपल करना है, ये सारे लाइनों को आपको ज्वाइन करना है। ये फ्री हैंड से, इसमें स्केल का प्रयोग ना करिए, ये कंस्ट्रक्शन करते समय इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा या बुक में लिखा हुआ है आपको इसको फ्री हैंड से ड्रॉ करना है, कोई भी स्केल का मदद आपको इसमें नहीं लेना है। ये हो गया आपका Line Graph. क्या हो गया, इसको हम बोलते हैं, इसी को बोलते हैं लाइन, Line Graph हुआ ना। तो Line Graph ड्रॉ करने का यही तरीका है। अब कोई भी आपको मैं क्यों ना डाटा दे दूं, मैं कॉन्फिडेंट हूं कि आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं, चाहे कुछ भी डाटा, चाहे मैं temperature का दूं कि अगर नाइंटीज़ एट्टी में इतना temperature हुआ, नाइंटीज़ नाइन्टी में इतना temperature, या birth रेट का दे दूं कि नाइंटीज़ नाइन्टी में दस बच्चे मरे, नाइंटीज़ टू थाउजेंड में बीस बच्चे मरे, टू थाउजेंड टेन में पांच बच्चे मरे और टू थाउजेंड ट्वेंटी में दो बच्चे मरे। इसका पता क्या चला कि हमारा मेडिकल फैसिलिटी अच्छा हो रहा है। तो सिंपल यही तरीका है, इसमें से कोई भी डाटा को आप कोई भी चीज को यहाँ पे शो कर सकते हैं। सिंपल एक्स एक्सिस यहाँ टानिएगा, वाई एक्सिस टानिएगा, इसमें ड्रॉ करिएगा, नंबर को प्लॉट करिएगा, ड्रॉ करिएगा, सिंपल आपका Line Graph बन गया। यही छोटा सा है आपका Line Graph का कंसेप्ट, और इसमें और कुछ ज्यादा कठिन नहीं आएगा। डाटा कुछ भी हो सकता है, मैं सिंपल डाटा से समझाया हूं, कोई भी डाटा हो सकता है। मैं कुछ क्वेश्चन आपको टेलीग्राम चैनल में अपने एग्जाम से पहले प्रोवाइड करते रहूंगा, तो टेलीग्राम चैनल का भी हमारा लिंक दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं या हमारा अबाउट सेक्शन में भी है, वहां से जाके आप डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जहां मैं इस चीज का आपको पिक्चर दे दूंगा जो आपके नोट्स के रूप में काम में आएगा, और साथ ही साथ एग्जाम से पहले वहां पे मैं क्वेश्चन भी दे दूंगा, तो आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। यही सिंपल सा फंडा है जिसमें आपका Line Graph पूरी तरीके से क्लियर हो चुका है। बाकी हमारा बचा बार डायग्राम, पाई, पाई डायग्राम और flowchart. ये पाई डायग्राम और flowchart के बारे में मैंने पहले ही वीडियो बनाया है, और भी अच्छे तरीके से दूसरे क्वेश्चन के साथ करवा दूंगा, उसके लिए भी कोई इश्यू नहीं है। अगले वीडियो में हम बार डायग्राम के बारे में डिस्कस करेंगे कि इस तरीके से हम ड्रॉ करते हैं। एक एक वीडियो में हम एक एक क्लास में करते करते आपके एग्जाम से पहले पूरे ही कंसेप्ट को क्लियर करा देंगे जो टर्म टू में आपका आने वाला है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा Line Graph. आज के लिए बस इतना ही। अगर पसंद आया हो तो जरूर लाइक बटन को प्रेस करें। मिलेंगे आपसे अपने, अपने अगले वीडियो में। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे और मुस्कुराते जरूर रहे। Aapki Manzil आपको जरूर मिलेगी। जय हिंद, जय भारत।